हेलो एवरीवन, आज हम बना रहे हैं बच्चों का और क्रिसमस स्पेशल plum cake जो बहुत आसान है बनाना। अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करते हैं तो बिल्कुल एक बार में आपकी ये रेसिपी सही बनेगी। सारे स्टेप्स को ध्यान से देखिए, वीडियो को ध्यान से देखिए तो ज़रूर सही बनेगी। सबसे पहले हमने अपने पसंद के ले लेने हैं dry fruits, जिसमें मैंने लिए हैं काजू, बारीक बारीक कट कर लिया है, गोल्डन किशमिश ली है, ब्लैक किशमिश ली है, बादाम लिए हैं और tuti fruti ली है। आप डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के भी ले सकते हैं, अगर आपको cherry मिलती है वो भी ले सकते हैं। इसके लिए मैंने एक ही कप से सारा मेजरमेंट किया है, तो हाफ कप लिया है मैंने Orange juice. Orange juice में हम अपने सारे dry fruits को कम से कम आपको दो घंटे के लिए भिगा के रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा तो आप कितनी देर के, रात भर भी भिगा के रख सकते हैं, तीन से चार घंटे भी भिगा के रख सकते हैं, लेकिन कम से कम आपको दो घंटे तो देने ही देने हैं। मैंने अपने dry fruits को थ्री आवर्स के लिए भिगाया था। इसे रख दीजिए ढक के, सर्दियों का मौसम है और लेकिन कांच के बर्तन में ही रखिएगा, नहीं तो जूस आपका कड़वा हो जाता है। आप फ्रेश जूस भी ले सकते हैं इसके लिए ऑरेंज का, या फिर जो टेट्रा पैक आते हैं, रियल के जूस आते हैं या कोई और ब्रांड के, तो वो भी ले सकते हैं। सबको मैंने मिक्स कर दिया और ढक के रख देंगे। कांच के बर्तन में इसलिए कह रही हूँ कि कड़वा नहीं होगा, स्टील के बर्तन में रखेंगे तो थोड़ा कड़वा हो सकता है। ढक के रख दीजिए। और सर्दियों का मौसम है तो फ्रिज में रखने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती अगर आप कम देर के लिए रख रहे हैं तो। ज़्यादा देर के लिए रख रहे हैं, पूरी नाइट रात के लिए अगर आप सोक कर रहे हैं तो फ्रिज में रखना। तो अब ले ली है हमने चीनी, जो भी कप आप लेंगे उसी से सारा मेजरमेंट करना है। उसका तीसरा पोर्शन मैंने चीनी ले ली है और चीनी को इस तरह से अपने पैन में फैला दिया है और स्लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको रख देंगे। इसके बाद आपको चीनी को फैलाने के बाद बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है, चीनी अपने आप मेल्ट हो जाएगी और अपने आप कैरेमलाइज हो जाएगी। आपको इसको बीच में टच नहीं करना है। यहाँ पे स्टेप वन है, ये आप देख रहे हैं चीनी हमारी मेल्ट हो रही है और धीरे-धीरे अपने आप ही इसका कलर चेंज हो जाएगा और कैरेमलाइज हो जाएगी। कुछ देर में आपको इस तरह का कलर दिखेगा। मेरा पैन थोड़ा बड़ा था तो हर तरफ ना जो गैस का फ्लेम है वो पहुंच नहीं पा रहा था, तो मैंने थोड़ा सा इधर उधर करके अपना फ्लेम सही किया और थोड़ी ही देर में हमारी चीनी बिल्कुल अच्छे से कैरेमलाइज हो गई। इसे तेज आंच पर बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो आपका जो चीनी है वो थोड़ी जल जाएगी और केक में जले जले का टेस्ट आएगा। जैसे ही आपकी चीनी कैरमलाइज हो जाएगी, आपका कलर चेंज हो जाएगा चीनी का, तब आप इसे मिक्स करें। और इसमें जितना ही आपने चीनी डाली है सेम आपको उतना ही पानी डालना है कप से माप के। और गैस का फ्लेम यहाँ पर हमें ऑफ कर देना है, क्योंकि जब हम इसको मिक्स कर रहे हैं तब भी तो चीनी पकेगी ना, तो बहुत ज़्यादा हमें चीनी को ओवर कुक नहीं करना है, तो जले हुए का टेस्ट नहीं आना चाहिए। तो हमने अभी बंद कर दिया है और अच्छे से पानी में अपनी चीनी को मिक्स कर दिया। अब यहाँ पे मैंने दोबारा फ्लेम ऑन किया है और इसको बिल्कुल एक मिनट के लिए एक उबाल आने तक हम इसको पका लेंगे। और गर्म पानी में जो आपकी चिपकी हुई चीनी होगी थोड़ी, वो सब आपकी उतर जाएगी। कुछ भी डरने की बात नहीं है। चीनी आपको एक बार लगेगा इकट्ठी हो रही है या कैसे छूटेगी, तो अपने आप ही गर्म पानी में ये अलग हो जाएगी। रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नई रेसिपी के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मैं ये रेसिपी कुछ दिनों बाद बनाने वाली थी, लेकिन मुझे लगा कि हमारे व्यूअर्स को अपने बच्चों के लिए बनाना होगा, क्रिसमस से पहले ही मैं इसको कर दूं अपलोड, इसलिए मैंने इसे अपलोड किया। यहाँ पर मैं आपको बटर पेपर लगाने के दो तीन तरीके बता रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से मैंने कट किया, लेकिन मुझे लगा अभी थोड़ा बटर पेपर बड़ा है, तो इस तरह से आप दोबारा फोल्ड करेंगे, कट करेंगे और आप इस बटर पेपर को जिस बर्तन में भी आपको बनाना है उस बर्तन में इस तरह से डाल देंगे और ऊपर से आप बैटर डाल देंगे तो सेट हो जाएगा। नहीं तो दूसरा मेथड ये है कि आपको उस जो बर्तन की पीछे वाली साइड है उस शेप का आपको बटर पेपर कट करना है और सबसे नीचे रख देना है। साइड्स में भी आपको बटर पेपर लगाना है और बटर पेपर को आपको ऑयल से ग्रीस कर देना है, जिससे कि आपका केक चिपकेगा नहीं और आपका केक जलेगा नहीं। ये स्टेप को ज़रूर ध्यान रखना है। तो साइड साइड में भी मैंने अपना बटर पेपर लगा के अपने बर्तन को सेट कर लिया था। ये मैंने थोड़ा ऊंचाई वाला बर्तन लिया है क्योंकि plum cake थोड़ा ऊंचा बना हुआ अच्छा लगता है। फ्लैट plum cake आप बनाएंगे टेस्ट में तो वही आएगा, लेकिन दिखने में थोड़ा फ़र्क हो जाता है। अब हमने ली है वन फोर्थ कप जो है हमारी पिसी हुई चीनी। यहाँ पे पिसी हुई चीनी ही लेनी है आपको, दूसरी चीनी नहीं लेनी है। पिसी हुई चीनी के साथ ही हमने डाल दिया इसमें ऑयल, सेम वन फोर्थ कप। अच्छे से दोनों को दो मिनट के लिए आपको हिल मिक्स करना है, फेंटना है, जब तक कि आपकी चीनी और ऑयल अच्छे से मिक्स ना हो जाए तब तक। और ऑयल आपको कोई भी स्मेल वाला नहीं लेना है, यहाँ पर Refined oil का यूज़ किया गया है। ये आपको कोई भी स्मेल वाला ऑयल यूज़ नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है, नहीं तो आपके केक में स्मेल आ जाएगी। दो मिनट बाद आप यहाँ देख सकते हैं इस बैटर को इस तरह से हो गया है। यहाँ पर जो हमने अभी और तैयारी की है उसको भी हम मिला देंगे, जैसे कि जो हमारी कैरमलाइज शुगर है उसको हम मिला देंगे और इसमें मिक्स कर लेंगे बैटर में। अच्छे से थोड़ी देर मिक्स होने के बाद आप देख रहे हैं कलर कितना चेंज आ गया और कलर बहुत अच्छा आ गया। कैरमलाइज करने से ही केक का यही कलर आएगा। इसमें हमें मिलाना है milk. milk आपका बहुत गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ही ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। नॉर्मल टेम्परेचर पे उबाला हुआ मेरा milk है। वन फोर्थ कप हम milk लेंगे और इसमें वन टीस्पून नॉर्मल खाने वाला चम्मच ही मैंने इसमें vanilla essence मिलाया है। vanilla essence आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा और मार्केट में भी आसानी से मिल जाता है। मैं आपको ऑनलाइन का लिंक शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, अगर आपके यहाँ नहीं मिल रहा है तो। इसके बाद हमें एक छन्नी लेनी है जिसमें हमें Maida लेना है और milk powder लेना है। Maida लेंगे हम एक कप, बिल्कुल चम्मच से दबा दबा के Maida लेना है एक कप, और तीन चम्मच हमें लेने हैं milk powder, नॉर्मल खाने वाला चम्मच।
इसमें हम डाल देंगे dalchini powder और सौंठ पाउडर। ये सर्दियों में बनता है तो इसमें थोड़ा ये फ्लेवर के लिए और गर्माइश वाली चीज़ें होती हैं तो इनको हमें मिलाना होता है। dalchini powder डलेगा 1 टीस्पून और सौंठ पाउडर या Dry ginger powder जिसे हम कहते हैं वो डलेगा हाफ टी स्पून। सबको अच्छे से मिक्स कर देना है और एक बैटर बना लेना है। बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए और बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए। अभी यहाँ पे हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है, लेकिन हमारे जो फ्रूट्स, dry fruits हमने जो सोक किए थे उनका फ्लेवर अभी केक में आना बाकी है, तो उनको भी हम मिक्स कर लेंगे इस बैटर के साथ। अगर आपको लगता है बाय चांस कि बैटर आपका थोड़ा पतला हो गया है तो आप इसमें Maida ऐड कर सकते हैं 1 से 2 चम्मच, और अगर आपको लगता है कि बैटर बहुत गाढ़ा हो गया है तो आप 1 से 2 चम्मच दूध ऐड कर दें। तो यही है इसका। और बैटर बहुत पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, मीडियम कंसिस्टेंसी इसकी रहती है। मुझे लगा था कि बैटर थोड़ा पतला हो गया है, जिसकी वजह से मैंने इसमें थोड़ा सा Maida और ऐड किया था। अगर आप कप को अच्छे से चम्मच से दबा दबा के लेंगे मैदे को तो आपका 1 कप भी सफिशिएंट हो जाएगा। फिर भी आप बैटर को देख सकते हैं। यहाँ हमारा बैटर तैयार है और हमने जिसमें बनाना है, हमने कढ़ाई में, पतीले में या फिर आप प्रेशर कुकर में, जिसमें आपका बर्तन सेट होता है, उसको हम प्री हीट करने के लिए रख देंगे अच्छे से ढक के 10 से 15 मिनट के लिए। और ये जो हम मिला रहे हैं baking powder और मीठा सोडा, ये आपको तभी मिलाना है जब आपका प्री हीट हो जाएगा बर्तन जिसमें आपको बनाना है उसके, और बिल्कुल आपका सेट है सब कुछ, आपका बर्तन भी सेट है, ग्रीस हो चुका है, अच्छे से आपका बटर पेपर लग चुका है, तब आपको ये सब डालना है। इसमें हम baking powder डाल देंगे 1 चम्मच और baking soda डाल देंगे हम आधा चम्मच। नींबू का रस डालेंगे हम आधे नींबू का रस। इससे आपका जो baking powder और baking soda है ये एक्टिवेट हो जाएगा नींबू के रस से। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, थोड़ी देर के लिए मिक्स करना है। 2 से 3 बार आप अच्छे से मिक्स कीजिए कि सारा आपका बैटर जो है अच्छे से मिक्स हो जाए, उसमें baking soda का फ्लेवर आ जाए। और उसके बाद हम इसे डाल देंगे अपने बर्तन में जिसमें आपको केक बनाना है। यहाँ पर बैटर है तैयार, केक के लिए बर्तन है तैयार और प्री हीट हो चुका है हमारा कढ़ाई भी, तो वो भी है तैयार। यहाँ पे हम डाल देंगे अपना केक का बैटर और जैसे जैसे आप डालेंगे पूरा बटर पेपर उसी अकॉर्डिंग अच्छे से सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका बर्तन इस तरह से डाल के इसे सेट कर लीजिए। हम्म। बर्तन में जैसे ही आप केक का मटेरियल डाल देंगे, लेकिन ये अभी सेट नहीं है, इसको आपको थोड़ा सा डेकोरेट करना होगा। अपने काजू से, ड्राई फ्रूट से, नट्स से आप इसे डेकोरेट कर लीजिए। जिस भी बर्तन में आप बनाएंगे उसमें इस तरह का एक स्टैंड लगा दीजिए, जो भी आपके पास हो। नहीं हो तो कटोरी रख सकते हैं। और उस पर अपने केक वाले टिन को रख के उसके ऊपर से अच्छे से हमें ढक देना है। बिल्कुल भी इसमें से हवा नहीं गुजरनी चाहिए। और अच्छे से ढक के, मेरे को लग रहा था कि थोड़ी शायद हवा ना जा रही हो, गैस पास ना हो रही हो, तो जिसके लिए मैंने कपड़ा ढक दिया था।
अब मैंने इसे 35 मिनट्स के बाद खोला है। 35 मिनट से पहले आपको केक को नहीं खोलना है बिल्कुल भी, नहीं तो वो बैठ जाएगा। 35 मिनट्स के बाद खोला तो सारे dry fruits मिक्स हो गए थे केक में, तो मुझे दोबारा लगाने पड़े। कई बार नहीं होते हैं और कई बार हो जाते हैं। उसके बाद मैंने इसे फिर ढक के रखा और इसको 50 मिनट्स के बाद खोला तो इस तरह से मैंने टूथपिक लगा के देखी तो अभी केक बना नहीं था, अभी थोड़ी इसमें कसर थी क्योंकि टूथपिक क्लियर नहीं निकला था। तो आपको फिर दोबारा इसे ढक के रख देना है उसी तरह से, मैंने भी ढक के रख दिया था। और तकरीबन 1 घंटा 5 मिनट बाद जब मैंने इसे खोल के देखा और दोबारा टूथपिक लगा के देखा तो बिल्कुल हमारा टूथपिक क्लियर निकल आया था और जो हमारा केक है वो बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया था। तो आपको भी इसी तरह ही चेक करना है और इसी तरह ही आपको केक को देखना है। जब तक केक अच्छे से प्रिपेयर ना हो, आपका नाइफ या टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना निकले, तब तक आपको केक को पकाना है। लगभग 1 घंटा तो लग ही जाता है। यहाँ पे देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लियर निकल रहा है, यानी कि केक तैयार है। इसे अच्छे से ठंडा कर लीजिए, गरम-गरम में निकालने की कोशिश मत कीजिए, निकलेगा नहीं। अच्छे से हम इसे ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद मैंने साइड्स में थोड़ा सा नाइफ इस तरह से लगा दिया था ताकि हमारा केक अच्छे से निकल जाए। साइड में से बटर पेपर निकाल लेंगे और प्लेट को उल्टा करके आप इस तरह से अपना केक निकाल सकते हैं और आपका plum cake बिल्कुल तैयार है। एंजॉय कीजिए, बच्चों को दीजिए। मैं इसे आपको कट करके भी दिखाऊंगी ये कितना स्पॉन्जी बना है और आप इसकी कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं। वन टाइम में आपका बिल्कुल सही बनेगा केक।